दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा whatsapp का full data transfer kaise karte हैं android to android बिना बैकअप के, बिना गूगल ड्राइव के। अगर आपने एक नया फ़ोन खरीदा है और आप पुराने फ़ोन के whatsapp को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं नए फ़ोन में, तो ऐसा आप कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल नया और आसान तरीका बताऊंगा, बस आपको video को एंड तक देखना है, थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना है। सब कुछ यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। तो मान लीजिए यह है मेरा पुराना फ़ोन। अब यहाँ पर आप देख लीजिए सारी चैट, और यह है नया फ़ोन। तो पुराने फ़ोन में पहले आपको क्या करना है, ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहाँ पर चैट्स पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे आना है, तो नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफ़र चैट्स, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर स्कैनर ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, अपने नए फोन में whatsapp को डाउनलोड कर लेना है। whatsapp डाउनलोड हो गया, इसे ओपन कर लेते हैं। इसके बाद इस तरह से आपको पेज दिखाई देगा। यहाँ पर लैंग्वेज सिलेक्ट करना है, नीचे तीर के बटन पर क्लिक करना है। अब नीचे आपको यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद परमिशन को अलाउ करना है। अब यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर ऐड करना है। पुराने फ़ोन में जिस नंबर से whatsapp चल रहा था वही नंबर आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो मैं ऐड कर देता हूँ। नंबर ऐड करने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इस नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। तो यहाँ पर हम ओटीपी भी देख लेते हैं आता है या नहीं। यहाँ पर ओटीपी आता है या नहीं हम चेक कर लेते हैं। अभी तक तो ओटीपी आया नहीं है, देखते हैं यहाँ पर ओटीपी आ गया। अब इस ओटीपी को यहाँ पर मैं इंटर कर देता हूँ। ओटीपी यहाँ पर मैंने इंटर कर दिया, ये वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद कुछ इस तरह से पेज आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक क्यूआर कोड दिखाई देगा। अब पुराने फ़ोन से आपको इसे स्कैन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैं स्कैन कर लेता हूँ। जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो चैट है वो ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगी। यहाँ पर ये प्रोसेस होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो है सर्चिंग हो रही है, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको नए फोन में एक पॉपअप आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस दिखाई देगा और आपकी जो चैट है वो ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आपकी चैट बहुत ज़्यादा है, वन जीबी या टू जीबी की, तो यहाँ पर टाइम लगेगा। अगर थोड़ी सी है तो फौरन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ये प्रोसेस हो रहा है आपको इसे पूरा कंप्लीट होने देना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे नए फ़ोन के अंदर चैट कंप्लीट हो चुकी है, ट्रांसफ़र हो चुकी है। अब यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है, फिर से परमिशन को अलाउ करना है, जो भी परमिशन मांगेगा सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। यहाँ पर आपका नाम वगैरह आ जाएगा, इसे आप यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह से पेज दिखाई देगा, यहाँ पर आपको स्किप पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे पुराने फ़ोन की चैट नए फ़ोन में ट्रांसफ़र हो जाएगी कुछ ही मिनट के अंदर, जैसे कि आप देख सकते हैं सारी चैट यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गई है बिना गूगल ड्राइव के, बिना बैकअप के। अब पुराने वाले फ़ोन में यहाँ पर हम डन करते हैं और यहाँ से बैक आते हैं तो आप देखेंगे पुराने फ़ोन से whatsapp यहाँ पर लॉगिन करने के लिए बोलेगा, यानी कि लॉग आउट हो जाएगा। दोबारा से यहाँ पर आपको नंबर इंटर करके लॉगिन करना होगा, यानी कि पुराने फ़ोन से आपका whatsapp बंद हो जाएगा, नए फ़ोन में whatsapp चालू हो जाएगा, सारी चैट वगैरह वापस आ जाएगी बिना गूगल ड्राइव के, बिना बैकअप के। अगर दोस्तों आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है, थोड़ी सी भी आपको हेल्प मिली है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए, video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।